नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में आज कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा कारोबार करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और जानकारों की क्या राय है कि जानकार आगे क्या बता रहे हैं कि आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है। फंडामेंटल्स के आधार पर, टेक्निकल बेसिस के आधार पर आगे कीमतें क्या रहेंगी, खरीदारी करके चलना चाहिए या बिकवाली, दाव लगाना चाहिए या नहीं, यह सब जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे कैसर सीड से। तो देख रहे हैं यहाँ पे कि कैसर सीड का दिसंबर वायदा इकसठ सौ बयासी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, ढाई फीसदी की गिरावट के साथ। पहले हमने कैसर सीड को ऊपर में पैंसठ सौ पचास से पैंसठ सौ सात तक जाते हुए देखा था, उसके बाद कीमतें चौंसठ सौ पर आके एक सीमित दायरे में रह गई। फिर हमने बीते कारोबारी सप्ताह कैसर सीड की कीमतों को तिरसठ सौ के घरों में ट्रेड होते देखा और अब देख रहे हैं कि कीमतें वहां से गिरते ही इकसठ सौ के लेवल्स पर ट्रेड करती नजर आ रही हैं। आपको बता दें कि जनवरी एंड और फरवरी के शुरुआत में ही, अगले साल की बात करूं अगर, तो जनवरी 2022 के अंत तक और फरवरी 2022 की शुरुआत में कैसर की जो आवकें हैं मंडियों में वो देखने को मिल जाएंगी। दूसरा, अभी कैसर की जो निर्यात मांग है हल्की फुल्की है, इतनी कोई ज़्यादा खास तेज़ देखने को नहीं मिल रही है, जिसकी वजह से कैसर की कीमतों में कुछ तेज़ी बने। तीसरा, घरेलू डिमांड भी कैसर की ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है, है लेकिन पहले वाली नहीं रही है। दूसरा, अब ओमिक्रॉन भी आ रहा है, जिसकी वजह से कैसर की जो फंडामेंटल्स है वो धीरे-धीरे थोड़े नेगेटिव वाले होते नज़र आ रहे हैं। हालांकि पहले के मुकाबले जो उत्पादन है वो कम ही रहेगा, लेकिन पहले के मुकाबले उत्पादन कम रहने के बावजूद भी कैसर सीड की जो कीमतें हैं उनमें अभी तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि उसकी डिमांड देखने को नहीं मिल रही है। और हमारे जो एक्सपर्ट हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनके मुताबिक कैसर सीड की जो कीमतें हैं वो नीचे में अभी 5800 से लेकर 6000 तक के दायरे में ट्रेड करती नज़र आ सकती है। तो यानी कि कैसर सीड की कीमतों में इकसठ सौ के बाद नीचे में अब अट्ठावन सौ तक के भी लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, जो कि हमने अगस्त सितंबर के दौरान देखे थे। और इसी दायरे में कैसर सीड की कीमतों में आगे जाके एक सीमित दायरा देखने को मिल सकता है। तो उनके मुताबिक अभी कैसर में लंबी पोजिशनें बनाने के लिए अवॉइड करना चाहिए, कैसर में अभी लंबी पोजिशनें ना बनाएं। बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की।
बिनौला खल की बात करूँ तो अगर बिनौला खल के दिसंबर वायदे में सत्ताईस सौ तिरपन का भाव देखने को मिल रहा है वायदा में, सत्ताईस सौ चौरानवे का ही लग चुका है, मामूली सी करेक्शन है। देख रहे हैं यहाँ पे कि कैसा सीड का जो वायदा बाजार है दिसंबर वायदा, वो सत्ताईस सौ चौरानवे का हाई लगा चुका है, यानी कि अट्ठाईस सौ पर जाने के लिए फिर से अग्रसर हो रहा है, लेकिन वहाँ पे सस्टेन नहीं हो पा रहा है। दो से तीन ट्रेडिंग सेशंस के लिए हमने बिनौला खल में सस्टेनेबिलिटी देखी थी कि बिनौला खल की कीमतों में अट्ठाईस सौ पर कुछ ट्रेडिंग सेशंस के लिए मान के चलिए कि लगभग दो से तीन ट्रेडिंग सेशंस तक हमने बिनौला खल के दिसंबर वायदे में अट्ठाईस सौ के ऊपर सस्टेनेबिलिटी देखी थी, लेकिन फिर उसके बाद से ऊपरी स्तर से दबाव बना और यहाँ पे सत्ताईस सौ का लेवल यहाँ पे टकरा गया। लेकिन अगर वायदा में बिनौला खल 2850 का लेवल तोड़ता है तो बिनौला खल में एक उछाल देखने को मिलेगा, जो बिनौला खल की कीमतों को पोजिशनल बेसिस पर हाल फिलहाल में उनतीस सौ से तीन हज़ार तक लेके जा सकता है। तो बिनौला खल में तेजी का ही रुझान है, अभी यहाँ से बस एक ब्रेकआउट होना बाकी है। बात करें हाजिर बाज़ारों की तो हाजिर में भी बिनौला खल की कीमतों में तेजी ही देखने को मिलेगी। साल 2022 बिनौला खल के लिए काफ़ी बेहतर रहने वाला है। केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक मार्च 2022 तक बिनौला खल 4000 तक के भी स्तर दिखाने की ताकत रखता है वायदा बाजारों के अंदर। दूसरा, अभी जो पाउडर्ड मिल्क हुआ, पोल्ट्री की डिमांड हुई, तो वहाँ से भी इसकी इंडस्ट्रियल डिमांड निकल के सामने आ सकती है। पाउडर मिल्क जो होता है उसकी भी कीमतें बढ़ती नज़र आई हैं, जिसका कहीं ना कहीं बिनौला खल की कीमतों पर असर पड़ता नज़र आ सकता है। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में तेजी का ही रहेगा। साल 2022 में भी बिनौला खल आपको अच्छा मुनाफा देता हुआ नज़र आ सकता है। बात करें यहाँ से अगर मसाला पैक की, तो मसालों में हम देख रहे हैं कि धनिया का दिसंबर वायदा 8736 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है एक फीसदी की तेजी के साथ। आपको बता दें कि पाइपलाइन खाली होने, बुआई में कमी होने, देरी होने और शॉर्टेज चलने के चलते धनिया की कीमतों में तेज़ी का ही रुझान देखने को मिल रहा है। एक्सपोर्ट डिमांड हालांकि इतनी कुछ ज़्यादा खास देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन जो शादी का सीज़न चल रहा है उसकी वजह से मसालों में तेज़ी है, स्पेशली धनिए के अंदर। तो धनिए की बुआई भी कम है, पाइपलाइन भी कम है, शॉर्टेज भी देखने को चल रही है और इसकी मांग भी है, जिसकी वजह से धनिए की जो कीमतें हैं उनमें तेज़ी अभी हाल फिलहाल में जारी रह सकती है। धनिए में ऊपर में जो कीमतें जा सकती है जानकारों के अनुसार अभी वो 9200 तक वायदा बाज़ार में जाती नज़र आ सकती हैं, लेकिन यहाँ से अभी थोड़ी और तेज़ी आना बाकी है, थोड़ा ब्रेकआउट लेवल देखने को मिलता है तो फिर धनिए में अच्छी तेज़ी बनती नज़र आएगी 9200 की। तो धनिया साल 2021 के अंत तक तो अच्छा मुनाफा देगा ही देगा, वहीं साल 2022 में भी धनिया काफ़ी शानदार मुनाफा देता हुआ नज़र आ सकता है। केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक धनिया साल 2022 में 12,000 तक के भी लेवल्स दिखाने की ताकत रखता है। तो अगर निचले स्तर मिलते हैं 8,000, 8,100 के करीब, तो उनके मुताबिक धनिया को लेके चला जा सकता है, यानी कि इन स्तर पर खरीदारी करके वायदा में चला जा सकता है लंबी पोजीशन के लिए।
बात करें यहाँ से अगर जीरे की, तो जीरे का दिसंबर वादा देख रहे हैं पाँच पंद्रह हज़ार नौ सौ तीस पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है, सोलह हज़ार पैंतीस का हाई लगा चुका है और जो जनवरी वादा है वो सोलह हज़ार पचहत्तर पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है। का जीरे का हम देख रहे हैं कि सोलह हज़ार के ऊपर अभी सस्टेनेबिलिटी देखने को नहीं मिल रही है। सोलह हज़ार के ऊपर लेवल जाता है, थोड़ा बहुत हाई लगता है, लेकिन वहाँ पे सस्टेन नहीं हो पाता, वहाँ पे टिक नहीं पाता है। जब तक 16,200 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी देखने को नहीं मिलती है जीरे में, 15,500 से लेकर और 16,000 तक, 16,000, 16,100 ऐसे ही एक सीमित दायरा देखने को मिलता रहेगा वायदा बाज़ार के अंदर। यहीं से बात करें अगर आ, हाजिर बाज़ारों की, तो इस बार जीरे की बुआई पिछड़ी है, कैरी वो स्टॉक भी थोड़ा कम है, लेकिन जो एक्सपोर्ट डिमांड है जीरे की अब वो धीरे धीरे कहीं ना कहीं उठती नज़र आ सकती है। और जनवरी 2022, फरवरी 2022 तक जीरा काफ़ी शानदार रिटर्न देता हुआ नज़र आ सकता है। तो हाजिर और वायदा कारोबारी जनवरी 2022 और फरवरी 2022 तक काफ़ी अच्छा जीरे में मुनाफा कम, कमाते हुए नज़र आ सकते हैं। अजय केडिया के मुताबिक जीरा जनवरी 2022 और फरवरी 2022 तक इक्कीस हज़ार तक का भी लेवल्स दिखा सकता है, तो उन लेवल्स को अचीव करने के लिए निचले स्तर पर खरीदारी करके चला जा सकता है। या यहीं से बात करें अगर हल्दी की, तो हल्दी में हमने काफ़ी अच्छे लेवल्स भी आते हुए देखे हैं। हाल फिलहाल में हल्दी की कीमतों में काफ़ी अच्छी तेज़ी बनती नज़र आई थी। इस वक्त देख रहा हूँ कि जो दिसंबर वादा है हल्दी का एन सी डी एक्स पर सात हज़ार सात सौ छियासठ पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है, सात हज़ार आठ सौ तीस का हाई लगा चुका है, मामूली सी करेक्ट मामूली सी बढ़त है। और जो अप्रैल 2022 का वायदा है हल्दी का वो आठ हज़ार आठ सौ बावन पर ट्रेड कर रहा है और आठ हज़ार नौ सौ सत्तर का हाई लगा चुका है। आपको बता दें कि इस बार हल्दी की जो क्रॉप है अच्छी बताई जा रही है कि आने वाले सीज़न में हल्दी की जो उत्पादन है अच्छा देखने को मिल सकता है। दूसरा कैरी ओवर स्टॉक भी अच्छा खासा है, लेकिन इसकी एक्सपोर्ट डिमांड नहीं है, जिसकी वजह से हमने हल्दी की कीमतों में एक सीमित दायरे में कारोबार होते देखा था। काफ़ी महीनों तक ये हल्दी के अंदर हमने सीमित दायरे में कारोबार देखा था। आपको बता दें कि हाल ही में दक्षिण भारत में भारी बारिश दर्ज की गई है, जिसके चलते हल्दी की जो फसलें हैं, हल्दी की जो क्रॉप है वो कहीं ना कहीं प्रभावित होती नज़र आई है, नष्ट होती नज़र आई है, डैमेज होती नज़र आई है। और ऐसी खबरें अब निकल के सामने आ रही हैं कि जो भारी बारिश दक्षिण भारत में दर्ज की गई है वहाँ पर हल्दी की जो फसलें हैं वो लगभग 40 से 50 फीसदी तक नष्ट हो चुकी हैं, तो जिसका सपोर्ट कहीं ना कहीं हल्दी की कीमतों पर पड़ता नज़र आ सकता है। नो डाउट कि हल्दी की कीमतों को इसका सपोर्ट मिलता रहेगा, लेकिन जब तक हल्दी को निर्यात मांग का सहारा नहीं मिलेगा तो लंबी तेजी तब तक देखने को नहीं मिलेगी। हालाँकि फसलें बर्बाद होने की खबर की वजह से सेंटीमेंट इसकी वजह ये सेंटीमेंट बनने की वजह से हल्दी की कीमतों को भले ही कुछ सपोर्ट मिल जाए, लेकिन अगर काफ़ी शानदार तेज़ी आनी है हल्दी में तो तभी आ सकती है जब हल्दी की एक्सपोर्ट डिमांड काफ़ी अच्छी देखने को मिले या फिर ऐसा कह सकते हैं उठती नज़र आए, तभी हल्दी की कीमतों में ऐसी तेज़ी, बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी। अदरवाइज़ ये ऐसे ही एक रेंज बाउंड में होकर रह जाएगी। बात करें यहाँ से अगर आप ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे ग्वार गम का दिसंबर वायदा दस हज़ार तीन सौ सत्तर पर ट्रेड कर रहा है, सवा फीसदी की तेज़ी है। और ग्वार सीड का दिसंबर वायदा पाँच हज़ार आठ सौ पैंतालीस पर ट्रेड कर रहा है, पौने एक फीसदी की तेज़ी। सुबह के मुकाबले देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड का वायदा बाजार अब कहीं ना कहीं हल्का फुल्का लेवल्स धीरे धीरे कम होते नज़र आ रहे हैं। ठीक ऐसा ही कारोबार हमने हफ्ते के आखिरी कारोबार दिन भी देखा था कि ग्वार गम ग्वार सीड की जो कीमतें हैं सुबह में तो तेज़ी की ओर खुली थी, लेकिन शाम को ट्रेड होते होते, मार्केट क्लोज होते होते कीमतें थोड़ी थोड़ी कम होती नजर आई थी। ठीक वही रुझान हम आज भी देख रहे हैं। हफ्ते के पहले कारोबारी दिन ग्वारगम और ग्वार सीड में सुबह के मुकाबले जो कीमतें हैं अब वो धीरे धीरे कम होती नज़र आ रही हैं। तो अब सुबह के मुकाबले ग्वारगम ग्वार सीड की जो कीमतें अब वो धीरे धीरे कहीं ना कहीं कम होती नज़र आ रही हैं। दरअसल ग्वारगम और ग्वार सीड अभी एक्सपोर्ट डिमांड तो ठीक ठाक है, लेकिन इसमें तब भी उठापटक देखने को मिल रही है। पहले जो फंडामेंटल्स बने थे ग्वारगम ग्वार सीड में वो इतने भी तेज़ी वाले नहीं थे। ऐसा कुछ जानकारों का कहना है कि ग्वारगम और ग्वार सीड के जो फंडामेंटल्स थे वो इतने भी तेज़ी की नहीं थे, जिसकी वजह से ग्वार गम में तेरह हज़ार तक का भी लेवल देखने को मिले, जो कि हमने ग्वार गम के वायदा बाज़ार में आते हुए भी देखा है। तेरह हज़ार के बाद हमने देखा था कि जो कीमतें थी नीचे में नौ हज़ार चार सौ, नौ हज़ार पाँच सौ तक भी जाती नज़र आई। वहीं केडी एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केड़े के मुताबिक अभी जो ग्वारगम ग्वारसीड है उनमें अभी गिरावट देखने को मिल सकती है। ग्वारगम का वायदा बाजार नीचे 9200 तक लुढ़कता नजर आ सकता है और ग्वारसीड का वायदा बाजार चौवन सौ से पचपन सौ तक नीचे में जाता नजर आ सकता है। तो ग्वारगम और ग्वारसीड में अभी हाल फिलहाल में अभी आगे जाके गिरावट ही देखने को मिल सकती है। तो ग्वारगम और ग्वारसीड का वायदा बाजार काफ़ी ज़्यादा उठापटक रहने वाला है अभी हाल फिलहाल के अंदर। बात की जाए यहाँ से अगर एडिबल oil पैक की, तो एडिबल oil पैक में देख रहे हैं कि हम रिफाइंड soyabean का दिसंबर वायदा 1201 पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है। देख रहे हैं कि रिफाइंड सोया तेल का जो बाज़ार है पहले के मुकाबले टूटता नज़र आ रहा है। हालांकि शादी सीज़न की मांग है, लेकिन जो आयात है सरकार वो भी ठीक ठाक ही कर रही है। और आपको बता दें कि नवंबर 2021 में अक्टूबर 2021 के मुकाबले जो आयात है खाद्य तेलों का वो लगभग डबल होता नज़र आया है soyabean का, जिसकी वजह से soyabean का वायदा बाज़ार उठ नहीं पा रहा है। हालांकि शादी सीज़न के चलते इसकी जो कंजप्शन है, जो घरेलू डिमांड है भारत की, वो बढ़ती नज़र आई है, लेकिन हाल फिलहाल में ऐसा कोई उछाल रिफाइंड soyabean के अंदर बनता नज़र नहीं आ रहा है जो कि रिफाइंड सोया तेल की कीमतों को आगे तेज़ी की ओर लेके जाए।
जानकारों के अनुसार रिफाइंड सोयाबीन का वायदा बाजार 1160 से लेकर 1220 के एक सीमित दायरे में ट्रेड करता नज़र आ सकता है। ना ही ज़्यादा गिरावट रहेगी तो ज़्यादा तेज़ी भी नहीं बनेगी, सीमित दायरे में रहेगा, हल्का फुल्का कारोबार, उठापटक वाला माहौल ऐसी देखने को मिलता रहेगा। इसी के साथ साथ बात करें यहाँ से अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन का दिसंबर वादा देख रहे हैं कि पैंसठ सौ अड़तीस पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है, मामूली सी बढ़त है, पैंसठ सौ छियासी का ही लगा चुका है। देख रहे हैं कि सोयाबीन का दिसंबर वायदा पैंसठ सौ के लेवल्स पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है। आपको बता दें कि सोयाबीन में हमने बीच में अड़सठ सौ के भी लेवल्स आते देखे थे, बीते कारोबारी हफ्ते की बात करूं तो अगर तो अड़सठ सौ के लेवल्स आते देखे थे, फिर वहां से मुनाफा वसूली बनी थी जो कि कीमतों को नीचे में बासठ सौ तक लेके गई थी। और फिर उसके बाद हम देख रहे हैं कि अब सोयाबीन में पैंसठ सौ के लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। आपको बता दें कि वायदा में हो सकता है कि सोयाबीन आने वाले दिनों में हल्की हल्की फुल्की कुछ गिरावट दिखलाती नज़र आ जाए। और बात करें अगर हाजिर की, तो हाजिर में भी देख रहे हैं कि जो किसान लगभग तीन महीने से ज़्यादा तक सोयाबीन में जो स्टॉक करके चल रहे थे, अब वो धीरे-धीरे अपना माल निकालना शुरू कर चुके हैं कि जो सोयाबीन किसान है अब वो धीरे-धीरे मंडियों में सोयाबीन की बिकवाली करने लगे हैं। किसानों ने जो अपनी सोयाबीन स्टॉक करी थी उसकी वजह से उन्हें जो दाम था वो दो हज़ार रुपये पहले के मुकाबले बढ़कर मिला था, लेकिन अब किसानों में डर है कि कहीं सोया खली का आयात ना हो जाए और उनकी सोयाबीन के दाम ना घट जाए। हालांकि सरकार इस पर साफ कर चुकी है कि सरकार अभी सोया खली का आयात नहीं कर रही है, पोल्ट्री की मांग को रद्द कर दिया गया था, क्योंकि इससे पहले हमने देखा था कि जो सोयाबीन किसान थे सोया खली के आयात होने की वजह से काफ़ी चोट खा चुके थे। वहीं सरकार का और सूत्रों का ये भी कहना है कि जब घरेलू उत्पादन ही अच्छा बताया जा रहा है सोपा द्वारा कि पहले के मुकाबले लगभग चौदह से पंद्रह फीसदी उत्पादन ज़्यादा रह सकता है सोपा के सर्वे के मुताबिक, तो आयात करके क्या फ़ायदा, अगर इनकम बढ़ानी है तो अपने ही घरेलू किसानों की क्यों ना बढ़ाई जाए और घरेलू किसानों से ही क्यों ना खरीद की जाए और आयात करके क्यों समय और पैसा और विदेशी मुद्रा खर्च की जाए। इसकी वजह से सरकार ने सोया खली का आयात नहीं किया है। और लेकिन सोयाबीन किसानों में तब भी डर है कि आगे का किसी को नहीं पता, लॉकडाउन लगे या ना लगे और सोया खली का आयात करना पड़ जाए या ना करे सरकार, जिसकी वजह से जो सोयाबीन किसान हैं धीरे-धीरे अब मंडियों में अपनी सोयाबीन बेचने लगे हैं। और इससे पहले भी हमने देखा था कि जब भी सोयाबीन की कीमतें उठी थी, मंडियों में जो आवकें थी उनका दबाव बन गया था, आवकों का प्रेशर बनता नज़र आया था, जिसकी वजह से कीमतों में दबाव आया था। और वही हम देख रहे हैं कि आवकें मंडियों में अब कुछ बढ़ोतरी देखने को मिली है सोयाबीन की आवकों में मंडियों के अंदर, जिसकी वजह से जो दाम है अब वो धीरे-धीरे कहीं ना कहीं घटते नज़र आ रहे हैं। महाराष्ट्र की मंडियों में सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो पहले के मुकाबले काफ़ी घटती नज़र आई है। लगभग दो हज़ार रुपये क्विंटल तक दाम घटते नज़र आए हैं सोयाबीन की आवक बढ़ने से। तो सोयाबीन किसान खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आगे सोयाबीन की कीमतें क्या रह, रहेंगी अगर ऐसी मंडियों में आवकों का दबाव बनता नज़र आता रहा तो। और दूसरी ओमिक्रॉन से रिलेटेड जानकारी देना चाहूँगा कि अभी ओमिक्रॉन का जो असर है ऐसा हाल फिलहाल में कोई देखने को नहीं मिला है कि लॉकडाउन वाली परिस्थिति बनती नज़र आए या फिर जो व्यापार है वो ठप होते नज़र आए या फिर मौत के मामले काफ़ी ज़्यादा आए अभी, जैसा डेल्टा वेरिएंट में हमने देखा था। हालांकि ओमिक्रॉन का ख़तरनाक ज़्यादा बताया जा रहा है, लेकिन अभी तक ऐसा कोई फैक्टर देखने को नहीं मिला है ओमिक्रॉन का या इम्पैक्ट देखने को नहीं मिला, असर नहीं है अभी तक, जिसकी वजह से जो कंपनियां हैं, बाज़ार हैं, चाहे share bazaar हो, कमोडिटी बाज़ार हो, हाजिर बाज़ार हो, वो अपने चरणबद्ध तरीके से निरंतर अभी जारी हैं, जैसे वो अपने शेड्यूल के हिसाब से चलते हैं। तो जो किसान हैं जो सोयाबीन का स्टॉक करके रख रहे थे, अब वो धीरे-धीरे मंडियों में ला रहे हैं और अपनी सोयाबीन की उपज की बिकवाली कर रहे हैं। जानकारों के अनुसार सोयाबीन का दाम जनवरी तक, जनवरी के मध्य तक या जनवरी के अंत तक सात हज़ार जाता हुआ नज़र आ सकता है। ये मैं वायदा बाज़ार की बात कर रहा हूँ कि वायदा बाज़ार में सोयाबीन जनवरी के अंत तक सात हज़ार तक का लेवल्स दिखाती नज़र आ सकती है, ऐसा भी जानकारों का मानना है। लेकिन सात हज़ार से ज़्यादा का लेवल दिख जाए अभी इस पर ना ही सूत्रों ने और ना ही जानकार ने अभी तक ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है। अगर ऐसी भी कोई खबरें निकल के सामने आती हैं तो वो भी आप सबके साथ साझा ज़रूर की जाएगी। तो ये था एक छोटा सा कम्युनिटी बाज़ार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कौन सी कृषि फसल वायदा बाज़ार में किस भाव पर कारोबार करती नज़र आ रही है, किस कृषि फसल के अंदर क्या फंडामेंटल्स हैं, आगे कितनी मंदी तेजी बनती नज़र आ सकती है जानकारों के अनुसार, और ख़रीदारी करके चलना चाहिए या बिकवाली करके। तो फिलहाल बाज़ारों की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।